इंकम टेक्स डिपार्टमेंट द्वारा पिछले दिने की गई चापेमारी में कानपूर में इत्रवैपारी प्यूस जैन के घर से लगभग 257 करोड रुपे नगद 25 किलो सोना और 250 किलो चांदी बरामत की गई थी अदालत की आदेश पर प्यूस जैन को सुमवार को 14 दिन की नयाएक हिरासत में जेल भेजा गया अब इस मामले पर राजनीती भी शुरू हो गई है चापेमारी पर केंद्रिय मंत्री अनुराक ठाकूर ने कहा कि सपा को इस पर एजंसियों को बधाई देनी थी लेकिन सपा के लोग इसका विरोध करते हैं देश में केबल सपा के लोगों को ही इसका दर्द क्यों हो रहा है इस इत्रवाले से सपा का क्या संबंध है मुकतार अंसारी की बिल्डिंगों को गिराने का काम उन्होंने किया होता जेल में डालने का काम किया होता बहनों को सुरक्षा परदान की होती तो ये प्रजेक्ट वो अपने समय शुरू भी करवा सकते थे खतम भी करवा सकते थे लेकिन ये योगी जी की सरकार थी मोधी ज को बना कर उत्तर प्रदेश और देश को समर्प